हेलो दोस्तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आपके इमेल आईडी पे जो कॉन्ठेक्ट नंबर सेव रहता है अगर वो कॉन्ठेक्ट नंबर डिलीड हो जाए तो उस कॉन्ठेक्ट नंबर को कैसे वह आपस लाया जाता है चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपके mobile से जो है आपके mobile के जो कांटेक्ट के ऑप्शन में जाके वहां पर आप चेक करेंगे जैसे मैं अभी अपने mobile पर चेक कर रहा हूं दबसद के लिए आपको आपके मोबाइल से पहले सेंटिंग जाना है सेंटिंग में जाने पाद dua आपको स्पेलों करना है आपको सarahी सब्खेट में ऐगा इस पर वोग संवान Kr grieving तो उसन पे क्लिक करने के बाद Google Contact Sync पर क्लिक करने के बाद आपको ओप्शन आईगा ऐसा पेज आपका तो यहाँ पर दिके contact.google.com लिखा है तो उसन पर क्लिक करना है तो उसन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको एक पेज आ जाएगा जसमें आपका जो तो आपको दिखाई देगा यहां पर आपको यहां पर लिखा भी है कि डिलीट होने के बाद से 30 दिन के अंदर तक आप वो नमबर जो है जो भी आपका email ID पर सेव रहता है और वह email ID आपके mobile पर गमेल आप में अगर एड रहती है तो वही contact number जो है आप यहां पर वहापस रिकवर कर सकते हैं तो अभी इसको रिकवर कैसे करना है जैसे आपको कोई भी number आपको वहापस आपके mobile पर सेव करना है तो जैसे एक क्लिक कर दिया हूँ तो अगर आपको सारे नमबर जो ही deleted number सेव करना है तो आपको उपर आना है यहां पर क्लिक करना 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 है तो दो मिनिट के अंदर सारे जो नमबर आप जो डिलीटिड आपके नमबर थे वो सेव हो गए अब ये पेज जो है वो पुरा ब्लांक हो गया अगर आपको चेक करना है तो आप पीछे जाके आपके मोबाल से जो मोबाल के कॉंटेक्ट में जाके आप चेक कर सकते हो जैसे अभी मैंने चेक किया देखे मेरे सारे नमबर जो है वापस सेव हो गए वापस रीकवर हो गए अगर आपको मेरी इस वीडियो से थोड़ी भी मदद मिली हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा धन्यवाद